किसान आंदोलन में हिंसा और बेमौत मारे जा रहे किसानों को लेकर के वरुण गांधी का खून उबाल मार रहा है। वरुण गांधी, इंदिरा गांधी के पोते, संजय गांधी के बेटे, किसानों के प्रति उनके दिल में विशेष हमदर्दी हमेशा रही। सामना अखबार, ये जो कि शिवसेना का मुखपत्र है, इसने अपने संपादकीय लेख में वरुण गांधी की जमकर प्रशंसा की और साथ ही सामना अखबार ने यह भी कहा कि आज जो महाराष्ट्र बंद है ये उन लोगों के लिए है जिनका खून तो उबल रहा है लेकिन उनकी नसों में ठंडी बर्फ़ का पानी बह रहा है, यानी वो अपनी बात कह नहीं पा रहे हैं। आखिर क्या बात है कि लोकतांत्रिक व्यवस्था में होने के बाद भी कोई अपनी बात कह नहीं पा रहा है, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो है। ऐसे में वरुण गांधी ने जो साहस दिखाया है, एक के बाद एक चिट्ठी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को लिखा, किसानों की समस्याओं को लेकर के, कृषि आंदोलन की वापसी को लेकर के, lakhimpur खीरी कांड को लेकर के जो वरुण गांधी ने गुस्सा दिखाया है वो भाजपा के किसी सांसद ने यह करने की हिम्मत अब तक नहीं जुटा पाया। शायद इसी का नतीजा था कि वरुण गांधी को भाजपा ने राष्ट्रीय कार्यकारिणी समिति से बाहर कर दिया है, न केवल वरुण गांधी को बल्कि उनकी मां maneka gandhi को भी। आपको बता दें कि वरुण गांधी एक ऐसे इकलौते नेता हैं जो बिल्कुल भाजपा की लाइन से अलग होकर के आचरण कर रहे हैं। ये बात कोई नई नहीं है। 2011 में भी जब अन्ना आंदोलन चल रहा था तब भी वरुण गांधी उन लोगों के साथ जो सत्याग्रहियों के साथ बैठ गए थे जाकर के, 543 सदस्यों की संसद में से अकेले एक ऐसे सांसद थे वरुण गांधी जो अन्ना आंदोलन में खुलकर सामने थे। जब उनसे पूछा गया कि आपका दल तो उनके साथ नहीं है, तो उन्होंने साफ कहा कि ठीक है, दल मेरा मेरे साथ नहीं है, लेकिन जो दिल है वो दिल तो अन्ना आंदोलन के साथ है, उससे जुड़े हुए उन लोगों के साथ है जो कॉमन कॉज के लिए आंदोलन कर रहे हैं, करप्शन के खिलाफ आंदोलन कर रहे हैं, हम उनके साथ हैं। तो समय समय पर उनके पैतरे बदलते रहे। यही नहीं, उन्होंने कई बार ऐसे भी तेवर दिखाए जिससे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी बुरा लगा होगा और शायद यही वजह थी कि जब अमित शाह अध्यक्ष हुए भाजपा के तो उन्होंने महासचिव पद से वरुण गांधी को हटा दिया। ये घटना आपको बता दें 2013 की है। तब पश्चिम बंगाल में मोदी के समर्थन में एक सभा जुटाई थी। वरुण गांधी पश्चिम बंगाल के प्रभारी थे और उन्होंने रैली के एक मुख्य आयोजनकर्ता की भूमिका निभाई थी। और रैली जब ख़त्म हो गई तो उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा रैली ये सफल नहीं थी। ये बयान जब दूसरे दिन मीडिया में आया तो भाजपा के केंद्रीय नेतृत्व को बहुत बुरा लगा और उसके बाद वरुण गांधी एकदम साइडलाइन कर दिए गए। उसके बाद आज तक उनकी क्या स्थिति है सभी लोग जान रहे हैं। अब ऐसे में कयास लगाए जाने लगे कि वरुण गांधी की भविष्य की राजनीति क्या होगी।
शिवसेना ने उन्हें सीधा समर्थन दे करके एक तरह से उनकी हौसला अफजाई की। अभी किसी पार्टी ने उनके उनके इस रणनीति के लिए कोई मुंह नहीं खोला, अपना कोई बयान नहीं दिया है। हाँ, कयास ये ज़रूर लगाने लगाए जाने लगे हैं कि देर सवेर हो सकता है वो अपने परिवार के साथ आ जाएं, पर ऐसा अभी तक वरुण गांधी की ओर से और ना ही maneka gandhi की ओर से कोई संकेत मिले हैं। बहरहाल वरुण गांधी की राजनीति को लेकर के जितनी चर्चा इस देश के राजनीतिक परिदृश्य में है, लगभग उतनी चर्चा शायद ही किसी राजनीतिक व्यक्ति को लेकर के हुई हो, क्योंकि उत्तर प्रदेश में अगले साल की पहली तिमाही में विधानसभा चुनाव होना है और वरुण गांधी और maneka gandhi का प्रभाव तराई बेल्ट में सबसे ज़्यादा है। वरुण गांधी आपको बता दें कि पीलीभीत से सांसद हैं। इससे पहले वो सुल्तानपुर से सांसद थे, बाद में माँ बेटों ने अपने क्षेत्र बदले, maneka gandhi सुल्तानपुर आ गई, ये पीलीभीत चले गए। हालांकि लखीमपुर खीरी को भी वो उसका भी प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। तो किसानों के मामले में वो शुरू से ही सॉफ्ट रहे। गन्ना किसानों के समर्थन मूल्य को लेकर के मुख्यमंत्री योगी ने जो एमएसपी बढ़ाया था, तो वरुण गांधी उसके खिलाफ तो उनका कहना था नहीं, इससे 40 या 50 रुपए प्रति क्विंटल और बढ़ाया जाना चाहिए। यानी किसानों की जो जिस मांग को वो जायज़ बता रहे थे, उसी मांग के साथ किसानों के बीच वो खुद को खड़ा पाते थे और लोग भी उन्हें देख रहे थे कि आखिर भाजपा की सरकारों के प्रति इतनी तल्खी क्यों है, इतना आक्रामक रुख वरुण गांधी का क्यों है। लेकिन अभी भी उनको आपको बता दें कि एक कॉन्क्लेव में बोलते हुए जेपी नड्डा ने कहा था कि वरुण गांधी को समझाया जा रहा है और उम्मीद है कि वो अपने रास्ते पर पार्टी की रीति नीति के हिसाब से चलेंगे। लेकिन उसी दिन उनका एक ट्वीट आ गया जिसमें उन्होंने किसान आंदोलन को लेकर एक बार फिर भाजपा की उत्तर प्रदेश की सरकार पर निशाना साधा था।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।